बच्चों, आज हम सब पढ़ेंगे कक्षा तीसरी, विशे हिंदी, पाठ सोला, अगर पेड़ भी चलते होते बच्चों नमस्ते, आप सब के मन में कभी कभी कुछ अजीब सवाल उठते होंगे जैसे कि काश हमारे पंक होते और हम भी पक्षियों की तरह उड़ते आकाश की सैर करते, काश हम भी शेड जैसे जंगल की राजा बनते ऐसे बहुत सारे सवाल आपके मन में आते होंगे बच्चों, ऐसे ही एक बच्चे की मन की बात आज हम जानेगे इस कवीता में, पाठ सोला, अगर पेड़ भी चलते होते बच्चों, ये कवीता है, इसे मैं पहले पढ़ूँगी और आप भी मेरे साथ पढ़ेंगे अगर पेड़ भी चलते होते, कितने मज़े हमारे होते बांध तने में उसके रसी जहां कहीं भी हम चल देते अगर कहीं पर धूप सताती, उसके नीचे हम चिप चाते भूप सताती अगर अचानक, तोड मधुर फल उसके खाते आती कीचड बार कहीं तो उपर उसके जट चड जाते बच्चों, कैसी लगी आपको कवीता? अच्छी लगी न? तो बच्चों, अब मैं इसका अर्थ बताऊंगी अगर पेड भी चलते होते, कितने मज़े हमारे होते? बांध तने में उसके रसी जहां कहीं भी हम चल देते बच्चों, इसकार्थ है अगर पेड चलते होते तो बहुत आनन्दाता पेडों में रसी बांध कर जहां चाहते हम वहीं पर पेड को खीच कर ले जाते अगर कहीं पर धूप सताती उसके नीचे हम छिप चाते भूख सताती अगर अचानक तोड मधूर फल उसके खाते बच्चों, मधूर का अर्थ होता है मीठा और अब इसकार्थ में आपको बताती हूँ अगर किसी जगह तेज धूप से हम परिशान हो जाते तो उस पेड की चाया में बैट जाते और अगर हमें जोर से भूख लगती तो उस पेड के मीठे फल तोड कर हम खाते और अपनी भूख मिटा लेते आती कीचड बाढ कहीं तो उपर उसके जट चड जाते बच्चों, इसका अर्थ है अगर कहीं पर बाढ आ जाती खूब बारिश होने से या वर्षा से चारो और कीचड फैल जाता तो फोरन पेड पर चड़ कर बाढ और कीचड से अपना बचाओ कर लेते तो बच्चों, अभी आपने कवीता पढ़ी और इसका अर्थ भी जाना और आपने इस कवीता से क्या सीखा बच्चों? कि पेड हमारे लिए बहुत महत्पूर होते हैं पेडों से हमें क्या मिलता है? ऑक्सीजन और फल फूल मिलते हैं कागज मिलता है जिस पर हम लिखते हैं और बहुत सारी चीजे टाप्त होती हैं बच्चों, अब हम इस पार्ठ के कुछ अभ्यास कारी करेंगे पहला प्रश्ण है अगर पेड चलते होते तो क्या होता? बताओ, बताओ, बिल्कुल सही इसका उत्तर है पेड यदि चलते होते तो उनकी जड़ें जमीन में बहुत गहराई तक नहीं होती वे चलते फिरते नजर आते और पेडों के चलने से लोगों को, पशु पक्षियों को सबको परिशानी होती अगला प्रश्ण है बच्चों पेडों पर हम कप-कप चड़ते हैं? बताओ, बताओ बिल्कुल सही पेडों पर हम फल तोड़ने के लिए चड़ते हैं और बाढ़ आने पर पानी से बचने के लिए चड़ते हैं बिल्कुल सही अगला प्रश्ण है पेडों से हमें क्या लाब होता है? बताओ, बच्चों बिल्कुल सही पेड समस्त प्राणियों और जीवधारियों के जीवन रक्षक हैं ये हमें फल, फूल, चारा, लकड़ी और बहुत सारी वस्तुएं देते हैं अगला प्रश्ण है बच्चों अगर पेड ना होते तो हमें क्या कठिनाईयां जेलनी पड़ती? बताओ, बताओ बिल्कुल सही पेड पौधों के बिना जीवन की कलपना नहीं की जा सकती है क्योंकि इससे हमें ऑक्सिजन मिलती है जो जीवन के लिए बहुत जरूरी है इसके अलावा पेडों से हमें लकड़ी, दवाईयां, कागस, फल, फूल बहुत सारी वस्तुएं प्राप्थ होती है बच्चों अगला प्रश्ण है सही विकल्प पर सही का निशान लगाओ पहला है मजे शब्द के समान तुक वाला शब्द लिखो यानि जैसे मजे शब्द है उससे मिलते जूलते शब्द पर आपको सही का निशान लगाना है अ बजे, ब राजा, स फल बच्चों इसका सही जवाब बताओ बिल्कुल सही, बजे अगला प्रश्ण है इन में से फल का नाम है अ, अमरूद, ब, मीठा, स, रायपूर बताओ, बिल्कुल सही, अमरूद अगला प्रश्ण है बच्चों अमरूद होता है अ, कडवा, ब, नमकीन, स, मीठा बताओ, बिल्कुल सही, मीठा, अमरूद मीठा होता है अगला प्रश्ण है बच्चों तना है, मेड का एक भाग, ब, पेड का एक भाग, स, रेल का एक भाग बताओ, क्या होगा इसका सही जवाब? बिल्कुल सही, पेड का एक भाग बच्चों, अब मैं आपको ग्रीह कारे के लिए कुछ प्रश्ण दे रही हूँ इसे आप घर में करेंगे पहला प्रश्ण है, अपने आसपास के पेडों को पहचानो और उनके नाम नीचे दी गई तालिका में लिखो तालिका में लिखा हुआ है, बच्चों, देखो ध्यान से फलदार पेड, काटों वाले पेड, छाया देने वाले पेड, फूलदार पेड आपको इनी के अनुसार उनके नाम लिखना है अगला प्रश्न है, पेडों की रक्षा करने के लिए आप क्या क्या कर सकते हैं, सोच कर लिखना है और तीसरा प्रश्न है बच्चों, पेड का चित्र बना कर उसमें रंग भरो तो बच्चों, आज यहीं तक अगली कक्षा में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते